A very good morning students. तो chapter number two parts of computer हम कर रहे थे, जिसमें कि हमने मॉनिटर और कीबोर्ड तक हमने कर लिया है। आज हम करेंगे टॉपिक थ्री माउस ठीक है? A mouse has buttons on it. By pressing them these buttons you can select and open things on the monitor. तो माउस में बटन्स होते हैं और इन बटन्स को प्रेस करोगे तो आप कोई भी मॉनिटर पे जो भी वर्ड लिखा होगा, जो भी पिक्चर्स होंगे, उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो और ओपन कर सकते हो, खोल सकते हो, ठीक है? उसके बाद है CPU. CPU stands for central processing unit. CPU का फुल फॉर्म क्या है? सी से सेंट्रल, पी से प्रोसेसिंग और यू से unit. It is the brain of a computer. इसको ब्रेन ऑफ कंप्यूटर यानी कि कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है सीपीयू को। CPU helps a computer do different things quickly and easily. CPU computer को हेल्प करता है कोई भी काम ईजिली और क्विकली, जल्दी और आसानी से करने के लिए, ठीक है। उसके बाद है page number eleven quick question. यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है, help the four teddy bears find their computer parts, one has been done for you. यहाँ पे चार टेडी बियर्स दिखाया हुआ है, ठीक है। एक ग्रीन कलर की शर्ट में, एक रेड कलर के शर्ट में और एक ब्राउन कलर के शर्ट में, ठीक है। तो इनको हेल्प करना है इनके जो भी कंप्यूटर का पार्ट है उनको ढूंढने के लिए, ठीक है। तो पहला वाला जो है वो किया हुआ है, ठीक है। तो जैसे कि आपको बॉक्स दिया गया है, ठीक है, तो उसमें सीपीयू को रेड कलर दिया हुआ है, मॉनिटर को ब्राउन, माउस को ब्लू और कीबोर्ड को ग्रीन, ठीक है। तो ब्लू वाला जो है टेडी बियर है उन्होंने माउस पे मैच कर दिया है। उसी तरह आप दूसरा आ, सबसे पहले है सीपीयू, सीपीयू कौन सा है और रेड कलर ने पहना है उसको मैच करोगे, ठीक है, और सीपीयू को कलर करोगे रेड कलर से, ठीक है। उसी तरह मॉनिटर, मॉनिटर जो है वो ब्राउन कलर के बेयर से मैच करवाना है, ठीक है। तो ब्राउन कलर का बेयर जो है वो लास्ट में है, ठीक है, तो इसको मैच करोगे और कंप्यूटर जो मॉनिटर होगा उसको ब्राउन कलर से कलर करोगे, ओके। माउस जो है जो ब्लू कलर है वो किया हुआ है। लास्ट है कीबोर्ड जो कि ग्रीन कलर के टेडी बियर से मैच करवाना है, ठीक है। तो फर्स्ट टेडी बियर से आप कीबोर्ड को मैच करोगे और कीबोर्ड को ग्रीन कलर करोगे, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ये काम करना है और ये आपको अपने बुक में।